नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर तीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। काफ़ी सारे सवाल और सुझाव भी आए हैं। एक सुझाव आया है कि पीएच वैल्यू का हमारी फसल पर क्या असर पड़ता है, और मेन सवाल तो गेहूं के पीलेपन पर, गेहूं की ज़्यादा पैदावार के लिए इस समय क्या करें, कौन सी खादें डालें व कौन-कौन सी खादें, कौन से न्यूट्रिएंट, कौन से micronutrient कब डालें, कितना डालें और किस न्यूट्रिएंट को किसके साथ मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। फंजीसाइड, इंसेक्टिसाइड्स को न्यूट्रिएंट के साथ मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं या नहीं कर सकते। बात भी जायज़ है, वाजिब है कि बार बार स्प्रे करने से मेहनत, समय और पैसा वेस्ट होता है। तो हर कोई सोचता है, मैं भी सोचता हूँ कि सब कुछ एक साथ ही स्प्रे हो जाए तो जान छूट जाए। जान नहीं छुटवानी है, जान तो ऐसे नहीं छूटेगी, जो सिस्टम है उसको तो फॉलो करना ही पड़ेगा। कुछ सवाल lihosin plant growth regulator के ऊपर भी आए हैं, gibbrellic एसिड के ऊपर भी आया है, तो इन सबको बारी बारी से डिस्कस करते हैं। तो मेन जो एक सुझाव आया था पीएच वैल्यू के ऊपर, तो ये जो जो एस्पेक्ट है ना, जो ये जो टॉपिक है, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको हम अलग से एक वीडियो बनाकर उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। हर एक न्यूट्रिएंट अलग अलग पीएच पर अलग अलग हिसाब से अवेलेबल होता है पौधों को। अगर ज़्यादा पीएच है तो कुछ nutrients इजीली अवेलेबल हैं, कम पीएच है तो उसके ऊपर कुछ nutrients कम अवेलेबल हैं या ज़्यादा अवेलेबल हैं। तो इसकी तो मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। एक स्वीटी काम्बोज हैं, उन्होंने कहा सर नमस्कार, मैंने तीस छियासी wheat बोई है जो इस समय गाबे पर है, तो इस टाइम पर क्या न्यूट्रिएंट देना चाहिए, प्लीज़ टेल मी। वही देखो जी, जीरो बावन चौंतीस प्लस जिंक प्लस बोरोन, ये दें आप गाबे पे। तो सर मेरी गेहूं, जीत पटेल जी है, गेहूं पैंसठ दिन की हो गई है, गबोट की स्थिति बनी है, मैंने तीन पानी लगा दिए, अब मैं इसमें क्या इस्तेमाल करूं? स्प्रे में जीरो बावन चौंतीस के साथ एक फंजीसाइड प्रोपिकोनाजोल और micronutrient भी मिला सकते हैं, आप ही बताइए इस टाइम पर मैं क्या करूं। पैंसठ दिन के ऊपर तो आप micronutrients के स्प्रे करें, आप पहले नहीं किए अगर तो, जैसे मैंने बताया आपको चार पांच जो बताए हैं, जिंक, बोरोन, मैग्नीज, मैग्नीशियम और फेरस सल्फेट, इससे जो आपका आपकी हरियाली, बढ़वार और जो आपका सिट्टा बना हुआ तने के अंदर वो अच्छा आएगा। तो बाद में आप जीरो बावन चौंतीस जिंक और बोरोन स्प्रे कर सकते हैं। फंजीसाइड जो है ना नहीं मिलाना है। किसान चैनल से हैं, सल्फर अस्सी percent W D G foliar spray के लिए कितना रिकमेंडेड होता है एक एकड़ में? सर जी ये पाँच सौ ग्राम रिकमेंडेड होता है एक एकड़ में स्प्रे के लिए। जोत सिंह जी हैं, सर gehu ke patte की नोक दो दो इंच पीली हो गई है, क्या बीमारी है, कोई खाद की कमी है क्या?
तो मैं ये उनके बता रहा हूँ कि ये जो पत्ते की नोक पीली हो गई है ना, ये ठंड में हो ही जाती है जब सूरज कई दिन ना निकले, या फिर सल्फ़र की कमी से हो जाती है, या हमने कोई ऐसा फंजीसाइड इंसेक्टिसाइड स्प्रे किया होगा जिससे थोड़ा ज़्यादा हो गया होगा, या वीडीसाइड मंडूसी को मारने के लिए, तो उससे पीले हो गए। जो पीले हो गए वो वापस तो आ नहीं सकते, लेकिन जो अब आपने अगर पानी देना है ना, तो पानी से पहले तीन किलो सल्फर नब्बे परसेंट आप डाल दें, या फिर micronutrient का स्प्रे करें। घबराने की कोई बात नहीं, कई वैरायटीज़ का ऐसा करेक्टर भी होता है। Ashok Gupta ji, can we use and mix all four nutrients in one time as per your dosage recommended in one litre of water and spray over leaves, please reply. हाँ जी, आप ये सारी चीज़ों को मिला दो, छः या आठ लीटर पानी में मिला दो। बीस लीटर की टैंकी है तो छः डब्बे पानी, फिर एक डब्बे को एक टैंकी में, पंद्रह लीटर वाली है तो आठ डब्बे पानी, इन सबको मिला के एक सौ बीस लीटर पानी में आप स्प्रे कर सकते हैं। अब ये लास्ट ले रहा हूँ, क्वेश्चंस वही हैं, रिपीट हो रहे हैं। अशोक गुप्ता जी हैं, can we use multi micro nutrient powder having boron बीस percent, zinc sulphate, manganese, iron sulphate, ये molybdenum, copper sulphate, magnesium oxide instead of अलग अलग component in plants in pots for spray over leaves, please tell. मैं तो आपको ये बताता हूँ भी अलग अलग ख़रीदो, अलग अलग करो। आपको अगर इकट्ठा बना हुआ मिल रहा है तो आप उसको स्प्रे कर सकते हो। कोई कंपनी बना कर दे रही है, देती हैं कंपनियाँ। मैं अलग अलग इसलिए बनाता हूँ कि मैं खुद किसान हूँ, ज़मींदार हूँ, यूज़ करना होता है, मैंने उसका खर्चा भी देखना होता है। कंपनी मिला के देती है वो आपको देखो जी पाँच छः सौ रुपये पर एकड़ से कम का खर्चा नहीं होगा। मैं जो बताता हूँ ये ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपये से ऊपर का कोई खर्चा नहीं था, काम वही का वही होता है अच्छी कंपनी का। तो मैंने इनको कहा है कि आप मेरा फार्मूला जो है ना वो इकोनॉमिकल है, आप उसकी कॉस्ट भी तो देखो। <laughs> गुरप्रीत सिंह गोपी सिंह जी का ये क्वेश्चन है कि plant growth regulator को यूज़ करने से कणक के निसारे पर फ़र्क पड़ता है या नहीं? मतलब कणक अपना निसारा अपने टाइम पर लेती है या निसारा लेट हो जाता है? देखो plant growth regulator हैं जो, उनका काम है उसके जैसे मेनली lihosin की बात आप कर रहे होंगे, उसका काम है उसकी हाइट को कम करना, उसके जो इंटरनोड्स हैं उनकी जो लेंथ है उसको कम करना, ताकि हाइट कम हो जाती है और गिरती कम है। ये मेन मकसद उसका ये है। तो निसारा तो अपने टाइम पे ही होगा, मतलब उसके टाइमिंग के कोई असर नहीं पड़ेगा इसके ऊपर। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन एक ही है, गुरदीप सिंह जी का है। Sir ji urea, manganese, chelated zinc, DAP, boron mix करके स्प्रे कर सकते हाँ और एक तेरह जीरो पंताली ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਕੀ ਮਿਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ?
तो इतने सारे हैं, तो मैंने तो इनको ये कहा है कि भाई आप इतने सारे एक साथ मिक्स ना करो, फास्फेट के साथ सल्फेट ना मिलाएं। जैसे आप तेरह जीरो पैंतालीस के साथ बोरोन मिक्स कर लो, जिंक मिक्स कर लो। जैसे अब बालियां निकलने वाली हैं और ये सत्तर अस्सी दिन की फसल हो गई है, तो इस समय आप तेरह जीरो पैंतालीस plus boron plus zinc chelated, chelated ही लेना जिंक, उसको मिला के स्प्रे कर दो। फिर ग्रोथ रेगुलेटर के ऊपर एक क्वेश्चन आया देवेंद्र सिंह जी का। सर जी नमस्कार, मेरे पास plant growth regulator पिछले साल का है, एच पी एम चौबीस कैरेट है, पिचासी दिन की गेहूं होगी है, क्या मैं इस पर स्प्रे कर सकता हूँ? इसमें gibbrellic एसिड है, कृपया बताएं इसका क्या फ़ायदा होगा। gibbrellic एसिड जो है ना वो तो बढ़वार के लिए, ग्रोथ के लिए, पौधे को बड़ा करने के लिए यूज़ होता है। तो पिचासी दिन की गेहूं को अब और बड़ा करके क्या करोगे, बड़ा करोगे तो गिरेगी, पानी दोगे लास्ट में। तो gibbrellic एसिड जो है ना ना यूज़ करो। lihosin जो होता है ना वो पौधे को छोटा करने के लिए होता है, gibbrellic एसिड बड़ा करने के लिए होता है। वैसे इसकी एक्सपायरी तो बोतल के ऊपर लिखी होएगी। एक क्वेश्चन बहुत हमारे साथ भी हो जाता है कई बारी, एम आर एस बिश्नोई साहब हैं, शायद राजस्थान साइड से होंगे या वेस्टर्न हरियाणा से होंगे। सर खेत में से मिट्टी चकाई थी, पांच ट्रॉली गोबर की खाद डाल दी, और क्या डालेंगे ज़मीन उपजाऊ बन जाए। जब हम मिट्टी उठाते हैं, हमारी जो ज़मीन होती है नौ इंच एक गिट के करीब, उसको सॉइल बोलते हैं। आजकल जीरी के पाड़े काट काट के सेमी लेंटर सा बन जाता है, ज़मीन सख्त हो गई है। तो हम जब हल चलाते हैं तो पाँच छः इंच से ज़्यादा हम मिट्टी नहीं खोद पाते। तो ऊपर की मिट्टी उठवा दी है तो सारे nutrients, सारे माइक्रोब्स, जीवाणु जितने भी हैं वो सारे तो उठ गए हैं, कार्बन मटेरियल भी कम हो गया होगा। तो गोबर की खाद डाली है, बहुत अच्छा किया है। मैं इनको सलाह देता हूँ कि आप जो है एक ट्रॉली जो है ना पोल्ट्री की खाद भी डाल दें। पोल्ट्री की खाद ज़्यादा नहीं डाल सकते, एक ट्रॉली डाल दें, गोबर की खाद तो जितनी मर्जी डाल दें। micronutrients का भी यूज़ करें, क्योंकि काफ़ी कुछ आपका कम हो गया है। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, सल्फर ये तो आप दे ही रहे होंगे, साथ में micronutrients का भी प्रयोग करते हैं बार बार। और ऐसी फसल लगाएं जो हमारे खेत की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाती है, जैसे मूंग है, ढैंचा है, ग्वार फली है, और उनके जड़, तना, पत्ता जो है ना अपने खेत के अंदर ही मिला दें फिर बाद में फसल उठाने के बाद। एक क्वेश्चन है, सर मैंने अठाई इक्यावन, ये लेट वैरायटी है कणक की, इकतीस दिसंबर को बुआई की थी, ये अनुज कल्याण जी पूछ रहे हैं, बता सकते हैं कि दूसरे यूरिया में सरसों की खली डाल सकता हूँ? अब अठाई इक्यावन बहुत छोटी है और जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कब करूँ? हाँ जी, आप सरसों की खली डाल दें, इसके अंदर अच्छे एन पी के भी होता है, micronutrients भी होते हैं, तो बीस किलो पच्चीस किलो तो आप डाल ही दें। और जीरो बावन चौंतीस जो है ना बालियाँ निकलने से पहले करें, फ्लावरिंग स्टेज से पहले कर दें। साथ में जो है ना आप बोरोन भी मिला दें, एक ग्राम बोरोन पर लीटर ऑफ पानी, डेढ़ एक सौ ग्राम बोरोन हो जाएगी। और साथ में आप थोड़ा सा चिलेटेड जिंक भी मिला दें, सौ ग्राम चिलेटेड जिंक भी मिला दें। महेश्वरन रिचार्य जी पूछ रहे हैं, सर lihosin से सीड ट्रीटमेंट करना चाहिए? हाँ जी करना चाहिए, कर सकते हैं। एक क्वेश्चन मैंने ये बताया था कि भाई बोरोन जो है ना साढ़े तीन सौ रुपये किलो मिल गया, तो किसी भाई को इस रेट मिला नहीं होगा, और जीरो बावन चौंतीस एक सौ तीस चालीस रुपये किलो है। तो वो क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं मेरे से कुलविंदर सिंह जी हैं, सर आपको बोरोन और एनपी का ये रेट कहाँ से मिला? वो एरीज़ का बोरोन तो चार सौ पच्चीस रुपये के लेके आए हैं। देखो एक कंपनी है इफ़को, वो बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स बना रही है और उनका जीरो बावन चौंतीस भी है, बोरोन भी है, सब कुछ है। आप वहाँ से ले सकते हैं, आपको वो सही रेट पर मिल रहा है। तो इसका जो आप जो स्पर्श सिंह जी ने भी दिया है, इफ़को बाज़ार से आप ले सकते हो। एक क्वेश्चन है lihosin के ऊपर ही है, वो ये पूछते हैं, भारत मीना जी है, वो ये पूछ रहे हैं कि सर इसके साथ कीटनाशक भी मिला सकते हैं क्या, और मिला तो कौन सा कीटनाशक मिला सकते हैं? भाई साहब आप lihosin के साथ कुछ नहीं मिला सकते, ना फंजीसाइड, ना कीटनाशक, ना कोई एनपीके, ना कोई, इसको अलग से ही करें। वीरेंद्र जंगू जी हैं, डॉक्टर साहब मेरी वीट पंद्रह फरवरी को एक सौ पंद्रह दिन की होगी होगी पर बाली निकलने पर नेटिवो के साथ तेरह जीरो पैंतालीस दे या नेटिवो के साथ जीरो जीरो पचास डालें, कौन सा बेटर रहेगा, प्लीज़ सुजेस्ट मी। मैंने कहा है जी बाली निकलने के बाद तो जीरो जीरो पचास ही डालें, जीरो बावन चौंतीस बावन फास्फोरस का इस समय कोई काम नहीं, आप जीरो जीरो पचास डालें। वैसे फंजीसाइड के साथ मिलाकर मैंने जब भी जीरो जीरो पचास किया है तो मेरे पत्तों की ऊपर की जो टिप होती है ना एक दो इंच, वो थोड़ी सी पीली पड़ जाती है, बर्निंग आती है, ध्यान रखें इस बात का, ये मैं अपना एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। एक क्वेश्चन है, देखो जी वो ये पूछ रहे हैं, ये है जसबीर सिंह जी हैं, एडवांस फार्मर हैं। देखो मैंने नहीं बताया लेकिन उसके बाद ये आगे पूछ रहे हैं क्या है, जिंक बोरोन तेरह जीरो पैंतालीस सल्फर अस्सी परसेंट प्लस कली वाला पानी, कली चूने का जो पानी होता है ना जो, उससे कैल्शियम हमारे पौधों को मिल सकता है। तो कहते हैं भी ये सब मिला के कर दें, तो मैंने कहा जी आप कली वाला पानी ना मिलाओ इसके साथ, क्योंकि आप सल्फर कर रहे हो ना तो ये जिंक भी सल्फेट है, बोरोन है तेरह जीरो पैंतालीस, ये तो आप मिला सकते हो। कली वाला पानी मिलाना है तो आप सल्फर ना मिलाओ, ठीक है जी। कली वाले पानी की डोज जो होती है ना, आधा किलो चूना, उसका जो पानी बनेगा वो एक एकड़ में स्प्रे करना होता है। तो दोस्तों मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि आपका समय ख़राब ना करके सीधा टॉपिक पे ही बात करूं, काम की बात करूं। कई बारी डिटेल में भी समझाना पड़ता है, सब तरह के किसान साथियों को साथ लेकर चलना चाहता हूं। वीडियो देखकर सुनकर हम सब धीरे धीरे एडवांस हो जाएंगे, एक लेवल पे आ जाएंगे। मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं, आपका सहयोग मिल रहा है, ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। इसी के साथ थैंक यू.